आज हम आपको ग्रह अस्त कैसे होते हैं और किस अवस्था में अस्त हो जाते हैं, अस्त होते हैं तो उनके परिणाम क्या होते हैं, इसके बारे में आपको विस्तार से और बहुत ही आसान शब्दों में समझा देंगे। लेकिन अभी तक आपने AstroVigya को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा अगर अच्छा लगे, समझ में आए तो। देखिए, जन्म कुंडली में ग्रहों का अस्त होना एक बहुत कॉमन चीज़ है, क्योंकि सूर्य जो ग्रह है, सूर्य के आसपास दो ग्रह हैं जो हमेशा लगभग रहते ही हैं, एक तो बुध और दूसरा शुक्र, या तो साथ में होंगे या तो इधर उधर होंगे। तो इस अवस्था में ये लगभग लगभग अस्त जल्दी हो जाते हैं। तो कोई भी ग्रह जब सूर्य के काफ़ी नज़दीक आ जाता है एक डिग्री तक, तब वो अस्त हो जाता है। अब वो डिग्री क्या है पहले ये जान लेते हैं, ठीक है। कोई जैसे चंद्रमा है, इसमें चंद्रमा सूर्य के पास में 12 डिग्री तक अगर आ जाता है तो अस्त हो जाएगा। वही मंगल 60 डिग्री तक, बुध 13 डिग्री, गुरु 11 डिग्री, शुक्र 9 और शनि 15। देखिए वीडियो पूरा देखिएगा तो आपको लगभग 8 से 10 मिनट में पूरा एकदम क्लियर हो जाएगा और कोई भी संशय, कोई भी डाउट नहीं रहेगा। अब देखिए, उससे पहले हम आपको कैसे अस्त हो जाता है वो हम समझाएं, उससे पहले थोड़ा सा आपको बता देते हैं। देखिए, कुंडली का एक हाउस जो है, ठीक है, एक हाउस में 30 डिग्री होती है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक अगर हम मान लेते हैं, यहाँ से यहाँ तक पूरी 30 डिग्री है, कितनी? 30 डिग्री, ठीक है। और ये 12 हाउसेस हैं, तो 30 इंटू बारह बराबर हो गया 360। मतलब ये पूरे जो चार्ट की डिग्री है ये 360 डिग्री होती है, ठीक है। जिसमें एक हाउस है इसकी डिग्री कितनी हो गई? 30, ठीक है। अब इसके आगे हम लोग बहुत आसानी से समझेंगे, जैसे कि, ठीक है, अगर कोई भी यहाँ पर ग्रह बैठ गया, हमने मान लिया यहाँ पे सन बैठ गया, ठीक है, सन सन यहाँ पर बैठ गया, कितने डिग्री में? 5 डिग्री में बैठ गया सन, ठीक है, 5 डिग्री में सन यहाँ पर बैठा है। तो इसका ये अर्थ हुआ कि ग्रह, देखिए सारे ग्रह इधर से इधर चलते हैं, राहु केतु अपोजिट चलते हैं, लेकिन ये सारे ग्रह जो है लेफ्ट साइड में चलते हैं, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो अगर सूर्य हमने देखा यहाँ पर 5 डिग्री में है, तो इसका अर्थ यह है कि यहाँ से चला सूर्य और लगभग यहाँ तक, यहाँ तक पहुँच गया होगा, ठीक है, यहाँ से लगभग यहाँ तक पहुँच गया, क्योंकि ये पूरी 30 डिग्री है एक हाउस में और यहाँ पर पहुँच गया। अब इसे चलना कितना बाकी है, तो 30 में से 5 निकाल दिया, कितना बचा? 25 डिग्री चलना इसे बाकी होगा, तब वो अगले हाउस में पहुंचेगा जाके, मतलब सेकेंड हाउस में पहुंचेगा जाके, ठीक है। इतनी बात एकदम क्लियर होगी। एक बार फिर से समझा देते हैं। सूर्य मतलब यहाँ एक हाउस में डिग्री कितनी होती है? 30 डिग्री होती है, और सूर्य अगर इस हाउस में 5 डिग्री में बैठा तो मतलब लगभग 5 डिग्री तक चला आया, और बचा कितना इसमें चलने को?
पच्चीस डिग्री, तीस में से पाँच निकाल दिया पच्चीस डिग्री, और अगले वाले हाउस में जब पहुंचेगा जाके तो जब इस वाले हाउस की पूरी डिग्री तीस डिग्री चल चुका होगा, ठीक है, इतना क्लियर हो गया। अच्छा, एक चीज़ हमने बताई कि सूर्य के पास में जब ग्रह आ जाते हैं तो अस्त हो जाते हैं, तो क्या अब आपके मन में एक और डाउट आ सकता है कि अगर दूसरे हाउस में ग्रह बैठा है तो क्या अस्त हो जाएगा? सपोज चंद्रमा यहाँ बैठा है और सूर्य इस हाउस में है तो क्या अस्त हो जाएगा? तो देखिए जवाब है बिल्कुल अस्त हो जाएगा। यहाँ पर हमने मान लिया मून, ठीक है, मून यहाँ पर बैठा है और मून कितनी डिग्री में है? मून मान लिया हमने अट्ठाईस डिग्री में है, ठीक है, अट्ठाईस डिग्री। अब मून को, चंद्रमा को यहाँ तक इस अगले हाउस में पहुँचने के लिए कितनी डिग्री की आवश्यकता होगी? मात्र दो डिग्री, क्योंकि अट्ठाईस चल चुका है ना, जैसे हमने यहाँ से बताया यहाँ से यहाँ तक तीस डिग्री, तो यहाँ से यहाँ तक ये जो है अट्ठाईस डिग्री ये जो है चल चुका है, मतलब लगभग यहाँ पर आ गया और दो डिग्री मिलते ही ये अगले हाउस में एंटर कर जाएगा। तो यहाँ पर ये सूर्य से इसकी दूरी कितनी देखेंगे, ठीक है, तो सूर्य से इसकी दूरी है देखिए अट्ठाईस, तो ये चल चुका है, इस हाउस में कितना चलेगा? दो डिग्री और चलेगा, तीस में से अट्ठाईस निकाल दिया तो बचा जाके दो, और यहाँ पर पाँच डिग्री सूर्य आगे जा चुका है इससे, ठीक है, तो पाँच प्लस दो बराबर पाँच प्लस दो बराबर हो गया सात डिग्री। तो सूर्य की डिग्री यहाँ पर कित-, सूर्य से इसकी दूरी, चंद्रमा की दूरी कितनी हो गई? सात डिग्री हो गई, ठीक है। तो चंद्रमा यहाँ पर अस्त हो जाए क्योंकि बारह डिग्री तक चंद्रमा अस्त नहीं होता है। एक और उदाहरण समझा देते हैं, हमने लिख के रखा है, अगर सूर्य तेरह डिग्री पे है और चंद्रमा हो गया एक डिग्री पे, इन दोनों के बीच की डिग्री हो गई बारह, ठीक है, तो बारह डिग्री पे सूर्य यहाँ पर चंद्रमा को अस्त कर देगा, ठीक है, एकदम क्लियर हो गया होगा मेरे हिसाब से, आपको समझ में आ गया होगा। एक दूसरी और कंडीशन बता देते हैं। अब जब साथ में अगर बैठेगा, ठीक है, मान लीजिए यहीं पर अगर चंद्रमा बैठा होता है इस, इस हाउस में, तब भी इस प्रकार से अस्त कर देगा, हमने बताया पिछले हाउस में है तब भी अस्त कर देगा, और आगे भी है तब भी अस्त कर देगा, ठीक है। तो अगर अब हमने मान लिया यहाँ पर कोई ग्रह बैठा है, ठीक है, यहाँ पर हमने मान लिया मंगल बैठ गया, ठीक है, मंगल, मंगल बैठ गया यहाँ पर, और मंगल की डिग्री है यहाँ पे, मंगल की भी डिग्री हमने मान ली पाँच, ठीक है। तो यहाँ पर ये सूर्य से मंगल अस्त होगा? नहीं होगा, क्योंकि मंगल को अस्त होने के लिए साठ डिग्री का अंतर चाहिए, और सूर्य अभी इसमें इस वाले हाउस में पाँच डिग्री ही चला है, ठीक है, पच्चीस डिग्री और चलेगा, उसके बाद में पाँच डिग्री और चलेगा तब मंगल के पास पहुंचेगा। मतलब मंगल और सूर्य की डिग्री में कितना अंतर हो गया? पूरा पूरा तीस डिग्री का अंतर आ गया यहाँ पर, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। देखिए इस प्रकार से समझिए, ये जो लाइन है अगर हम इसको थोड़ा सा और क्लियर कर लें तो शायद आपको ज़्यादा समझ में आ जाएगा।
एक सेकंड बस वेट करिएगा। ये लाइन हम पूरी पूरी सीधी खींचते हैं तो शायद ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। मतलब एक हाउस में यहाँ ये पूरी तीस डिग्री है, इस हाउस में भी ये पूरी तीस डिग्री है, इस हाउस में भी पूरी तीस डिग्री है। तो सूर्य यहाँ पे पाँच डिग्री चला मान लिया हमने, यहाँ पर पाँच डिग्री चल चुका है, तो बचा कितना, तीस डिग्री चलने को बचा। ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सही नहीं समझ में आ रहा, आपको ऐसे समझाते हैं। यहाँ पर इस प्रकार से तीस डिग्री और फिर यहाँ पर भी जो है इस प्रकार से तीस डिग्री और यहाँ पर तीस डिग्री, ऐसे ज़्यादा समझ में आ जाएगा, क्लियर रहेगा थोड़ा सा। तो सूर्य अगर यहाँ पर पाँच डिग्री चला है तो पाँच डिग्री लगभग यहाँ पर पहुँचेगा जाके, ठीक है, अंदाजन से हम आपको बता रहे हैं। पाँच डिग्री पहुँचा, अब इसे यहाँ पर कितना बचा चलने को, पच्चीस डिग्री और चलने को बचा, तब ये जो है, तब ये इस वाले हाउस में पहुँचेगा, सेकेंड हाउस में। और यहाँ पर अगर हमने मान लिया मंगल बैठ गया जाके, मंगल मार्स यहाँ पर बैठ गया जाके पाँच डिग्री में, तो मंगल यहाँ पर अस्त होगा नहीं होगा, क्योंकि सूर्य की पाँच डिग्री है, मंगल तक पहुँचने के लिए सूर्य को पच्चीस डिग्री इस इसी फर्स्ट हाउस में चलनी पड़ेगी और फिर पाँच डिग्री नेक्स्ट हाउस में चलनी पड़ेगी। तो यहाँ पर इसमें तीस डिग्री का अंतर आ गया और मंगल अस्त होता है सात डिग्री पे, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं इस प्रकार से आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा सूर्य कैसे ग्रहों को अस्त कर देता है। और दूसरी चीज़ एक और है, अस्त होने पे प्रभाव क्या पड़ता है, ठीक है, हमने इतना समझा तो दिया आपको, लेकिन अस्त होने पे प्रभाव क्या पड़ता है। तो देखिए प्रभाव ये पड़ता है कि दृष्टि का लाभ नहीं मिलता है, ठीक है। सूर्य के पास में अगर कोई ग्रह पहुंचता है तो सूर्य के पास में इतनी चमक है कि वहाँ पर जाके उस प्लेनेट की चमक बिल्कुल नहीं रह जाती कि जिससे वो दूसरी जगह देख पाए। जैसे आपके सामने कोई गाड़ी की लाइट पड़ती एकदम से तो आपको कुछ नज़र नहीं आता, आपकी आंखें चौंधिया जाती। इसी प्रकार से ग्रहों की आंखें चौंधिया जाती हैं तो सामने वाली दृष्टि का प्रभाव नहीं दे पाएगा। मान लिया अगर यहाँ पर मंगल बैठा है, सूर्य के साथ में मंगल यहाँ पर बैठ गया है, यहाँ पर मंगल बैठा और यहीं पे सूर्य सन बैठ गया, ठीक है, ये दोनों साथ साथ बैठे हैं। तो इस अवस्था में अगर मंगल अस्त हो गया तो मंगल की जो दृष्टि यहाँ पर पड़ती है इसका प्रभाव नहीं पड़े, इसका प्रभाव ज़्यादा नहीं होगा। और यहाँ पर जो दृष्टि पड़ती है अर्थ हाउस पे, इसका ही प्रभाव बहुत कम रहेगा। और इस पे भी जो दृष्टि पड़ेगी तो दृष्टि का प्रभाव जो है बहुत कम मिलेगा, लगभग ना के बराबर मिलेगा। तो केवल यही फर्क पड़ता है। लेकिन मंगल यहाँ पर अगर बैठा है तो यहाँ पर जरूर मंगल की पावर बढ़ जाएगी, क्योंकि सूर्य के साथ में पावर भी बढ़ जाती है। तो यहाँ पर मंगल बहुत बलवान हो जाएगा, लेकिन दृष्टि का लाभ जो है थोड़ा सा कम रहेगा। बस इतना ही फर्क पड़ता है और कोई भी फर्क नहीं पड़ता है ग्रहों के अस्त होने से। एक और चीज़ बता दें, राहु और केतु दो ऐसे ग्रह हैं जो अस्त नहीं होते, जो सूर्य को ग्रहण लगा देते हैं, क्योंकि वो छाया ग्रह हैं और वो सूर्य में ग्रहण लगा देते हैं, इसलिए दो ग्रह नहीं अस्त होते हैं, बाकी सारे ग्रह अस्त हो जाते हैं। आप देख लीजिए चंद्र, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र और शनि, ये सब अस्त हो जाते हैं।
लेकिन राहु और केतु नहीं अस्त होते। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो बिल्कुल समझ में आ गया होगा। कोई भी अगर डाउट है तो हमें ज़रूर लिखें कमेंट में, हम उसको आंसर करने का प्रयास करेंगे। तब तक अपना ख्याल रखिए। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका समय शुभ हो।